नमास्कार पढ़ाम दोस्तो आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ बोशपुरी में सभसे ज़दा किसकी फिल्म कमाई की है जैसे कि आप सभी को पता है होगा बोचपरी के बहुत सारी फिल्में रिलीज होती है निरहुआ पाउन सिंग और खेसारी लाले दोई की लेकिन आप सभी को ठोस साबुत नहीं मिल पाता है कि किसकी फिल्म कितना कमाई की है तो दोस्तो आप सभी को इस वीडियो में आप सभी को पुरा साबोत के साथ देखाने वाला हूँ इसकी जनकारी दिया था आनंद मंदिर थियाटर अपने सोसल मीडिया अकाउंट के माध्यम से जो की आप लोगी स्क्रीन में भी देख सकते हैं और कुछ साल पहले आज तक निव जोला भी बनाया था जो की निरहुआ का फिल्म बर्डर को भी बताया था और 2018 की बात की जाए तो 2018 में पहला पे बर्डर थी दूसरा पे संगरस फिल्म थी खेसारी ललेदो की हाँ तो दोस्तो आप सभी को बताया हूँ निरहुआ पाउन खेसारी में सबसे जदा किसकी फिल्म कमाई की है तो निरहुआ की सबसे जदा फिल्म कमाई की है और भोजपुरी में दो तीन फिल्में और थी जो की निरववा की फिल्म से भी जदा कमाई करने वाली फिल्म थी जो की पुराने एक्टर की फिल्में हैं अगर आप सभी को सही रिपोर्ट चाहिए तो आनंद मंदिर थीयटर के फेस्बुक पेज़ पर जाकर आप लोग देख सकते हैं जो की वो सिनेमा घरवाला ने कमाई का रिपोर्ट सही सही डाला है देख सकते हैं सेरे इंदुस्तान फिल्म ने मातर एक दिन में एक लाग से जदा की कलेक्शन की थी सिरिफ एक सिनेमा घर से जो की आप लोग स्क्रीन में भी देख सकते हैं और ये देखिये पौन खेसारी की फिल्म का तीन दिन का और साथ दिन का कलेक्शन अगर आप लोग को सई कलेक्शन देखना है तो आनन्द मंदिर थियेटर के फेस्बुक पेज पर जाकर आप लोग देख सकते हैं अगर हमारे इस वीडियो को पर लोग पुरा देखिएगा तभी अप लोग को पुरी बात समझ में आये और दोस्तों ने रहुआ पौन के सारी लालेदो जी का वीडियो पसंद आया तो यदा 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 लाइक करें कमेंट करें सेर करें सब्सक्राइब करें धान नवा दोस कर दो कि करें स।।